Mahadev classes में आप सभी का स्वागत है। मैं आज आपके सामने जो हूँ statue of equality यानी समानता की जो मूर्ति है उसके बारे में बताने जा रही हूँ। तो ये जो मूर्ति है ये है रामानुज की। रामानुज जो संत थे उनके ऊपर ये जो मूर्ति जो थी ये बनाई गई थी। तो इस यह मूर्ति जो दूसरी बात है ये जो है कहाँ पर स्थित है, यानी ये जो मूर्ति है ये कहाँ पर स्थित है। तो ये मूर्ति जो है ये आपकी हैदराबाद के रंगारेड्डी ज़िले में स्थित है। कहाँ पर स्थित है? हैदराबाद के रंगारेड्डी ज़िले में। और मुत्ती मुच्चितल मुच्चितल में जो है एक जिन्ना जियर ट्रस्ट है, वहाँ पर उसके परिसर में जो है ये आधार भवन में ये मूर्ति स्थित है। कौन सी? रामानुज की। तो इस मूर्ति का विचार कैसा है? तो 2014 के आसपास जो है जिन्ना जियर ने जो है इनकी एक हज़ारवीं, कितनी? एक हज़ारवीं वर्षगांठ बनाने के लिए इस मूर्ति को बनाने का विचार किया था। तो इसकी ऊंचाई कितनी है? तो इस मूर्ति की ऊंचाई जो है वो 216 फीट है। कितनी है? 216 फीट है, ठीक है। और जो है ये जो है दुनिया की सबसे बड़ी मूर्ति है बैठी हुई मूर्तियों में। लंबी नहीं, लंबे वाली में तो कौन सी है? सर, सरदार वल्लभ भाई पटेल की जो गुजरात में स्थित है वो सबसे ऊंची है, पाँच सौ सत्तानवे फीट की है वो। लेकिन बैठी हुई में जो है ये सबसे ऊंची मूर्ति है। कौन सी? ये वाली जिन्ना जियर, जिन्ना वाली जो है आपकी जिन्ना जियर ट्रस्ट में जो इस, इस स्थित है ये वाली जिन्ना जियर। तो आगे जो है मैं बता रही हूँ, तो ये सबसे बैठी जो हुई सबसे बड़ी मूर्ति है नंबर दूसरे नंबर की दुनिया की। इसका डिज़ाइन जो था 2014 में जिन्ना जियर ने तैयार किया था। किसने किया था? जिन्ना जियर ने। कब? 2014 में। तो इसमें अनुमानित लागत जो लगाई रखी गई थी वो रखी गई थी एक हज़ार करोड़ की। कितने की? एक हज़ार करोड़ की। और इसके निर्माण की आधारशिला जो थी जिन्ना जियर ने ही रखी थी। किसने रखी थी? जिन्ना जियर ने। और ये जो मूर्ति है ये कितने बड़ी, कितने वजन की है? तो ये 700 टन की है। कितने टन की? 700 टन की। तो इसमें जो है कौन कौन सी धातु लगी है? सोना, लोहा, सोना, चांदी, तांबा, जस्ता, पीतल, ये जो है पंच धातु में ये मूर्ति जो है निर्मित है। इसे जो चीन से मंगाया गया था। कहाँ से मंगाया गया था? कहाँ बनाया गया था? चीन से। और चीन से जब इसको मंगाया गया था इसे सोलह सौ टुकड़ों में जो है भारत लाया गया। फिर वहाँ से जो है हैदराबाद में जो ये यहाँ पर जिन्ना रंगारेड्डी ज़िले में स्थापित किया गया था। तो आगे भी मैं बताऊँ, बताने जा रही हूँ। तो सबसे पहले तो ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि इस, अब मैं क्वेश्चन फॉर्म में बता रही हूँ। नंबर एक क्वेश्चन कि स्टैचू ऑफ जो इक्वलिटी है ये मूर्ति किसकी है? तो आपका आंसर होगा रामानुज की। दूसरा ये कहाँ पर स्थित है? तो ये कहाँ पर स्थित है? हैदराबाद के रंगारेड्डी ज़िले के मित्तुचल तल में जो है जिन्ना जियर ट्रस्ट है वहाँ पर स्थित है। कैसी मूर्ति है ये? बैठी हुई है। इसकी ऊंचाई कितनी है क्वेश्चन में पूछी जाएगी, दो सौ सोलह सौ फीट। इसमें लागत कितनी लगी है? तो एक हज़ार करोड़ की। कब डिजाइन तैयार किया गया?
तो 2014 में। और किसने रखी, बनाना शुरू करा या निर्माण? तो जिन्ना जीयर ने। ठीक है, इसका वजन कितना है? 700 टन। किसमें निर्मित है? पान, ये जो है पंच धातु में। एक कोई और धातु दे देंगे और आपसे पूछ लेंगे कि इसमें कौन सी धातु नहीं लगी है, या एक धा, तीन अलग धातु दे देंगे उनमें पूछ लेंगे। ठीक है, तो या पूछ लेंगे कौन सी है, तो आपका या लास्ट में दे देंगे सभी धातु, तो वो होता है। और कहाँ से, कहाँ इसका निर्माण हुआ था? तो इसका निर्माण जो हुआ था चीन में हुआ था। अब आगे के क्वेश्चन, फिर जो है इसका उद्घाटन कहाँ पे हुआ, किसने किया? तो इसका जो उद्घाटन जो था मूर्ति का, बड़े वाली का, जो ये नीचे इसमें एक छोटा सा मंदिर है, उसके नीचे भी एक मूर्ति है, वहाँ एक जो है पुस्तकालय भी है। तो इस इस तरह से जो इसके ऊपर जो मूर्ति का जो बड़े वाली का का जो उद्घाटन जो किया था वो किया था हमारे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने। और कब हुआ है ये? पाँच फरवरी 2022 को हुआ है। इस साल ये करंट अफेयर में भी और वैसे भी सभी सभी परीक्षाओं की दृष्टि से और TGT PGT ART की में भी बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। एक क्वेश्चन यहाँ से ज़रूर आने की उम्मीद है इस साल। और इसके जो आधार भवन के अंदर जो छोटी जो है एक सोने की प्रतिमा है, कैसी छोटी जो बनी हुई है वो सोने की प्रतिमा, उसका उद्घाटन जो था हमारे राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद ने किया था। किसने किया था? रामनाथ कोविंद ने किया था। कब किया था इसका उद्घाटन? तो इसका उद्घाटन किया था तेरह फरवरी 2022 को, यानी तेरह फरवरी 2022 को। और मो, और मोदी जी ने कब किया था? तो मोदी जी ने कहा था पाँच फरवरी बाईस, दो हज़ार बाईस को। ठीक है, तो यानी बाईस में किया था कि, कि दोनों ने, और इन्होंने प्रधानमंत्री जी ने पाँच फरवरी को और राष्ट्रपति जी ने तेरह को। तो ये डेट आपसे पूछी जा सकती है, इसलिए ध्यान दें। फिर है इसके आधार भवन में क्या क्या स्थित है? तो इसके आधार भवन में जो है पुस्तकालय और अनुसंधान केंद्र भी स्थित है। ठीक है, तो आशा है आप सभी को पसंद आया होगा। इसी के साथ मैं वाणी को विराम देती हूँ। धन्यवाद।